हेलो गाइस, आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं predicate adjectives के बारे में। पिछली वीडियो में हम पढ़कर आए हैं कि एट्रीब्यूटिव adjectives क्या होते थे। अब देखें उसमें क्या था कि वो ऐसे एडजेक्टिव थे जो नाउन से पहले यूज़ होते थे, यानी कि किसी भी नाम से पहले जो एडजेक्टिव यूज़ होते थे वो एट्रीब्यूटिव होते थे। बट प्रेडिकेट में क्या है, predicate adjectives वो adjectives होते हैं जो वर्ब के बाद आते हैं। ऐसे एडजेक्टिव जो हम वर्ब के बाद लिखते हैं वो क्या होते हैं, वो predicate adjective होते हैं। डेफिनेशन है इसकी, and predicate adjective is an adjective that usually comes after a verb. वही बात है कि वर्ब के जो बाद आएंगे एडजेक्टिव वही एडजेक्टिव predicate adjectives होंगे। ओके, फॉर एग्जांपल यहाँ पर एग्जांपल्स है काफ़ी सारी, इन एग्जाम्पल्स से समझते हैं कि आखिर predicate adjectives कैसे सेंटेंस में यूज़ होते हैं और कैसे हम इनको predicate adjective का नाम देते हैं। अब यहाँ पर फर्स्ट पर है अली इज़ इल। अब यहाँ इल जो है ये बता रहा है कि अली बीमार है, अली की खसूसियत बता रहा है कि भाई वो बीमार है। इल यहाँ पर एडजेक्टिव है, बट ये predicate adjective है। क्यों है? क्योंकि ये जो इज़ आपको नज़र आ रहा है, ये इज़ जो है ये वर्ब है, एक linking verb है, तो वर्ब के जो बाद यूज़ होगा एडजेक्टिव वो क्या होगा, वो predicate adjective होगा। ओके, तो ये क्या हो गया, ये प्रेडिकेट हो गया। इसी तरह है she felt bad. अब यहाँ पर ये जो फेल्ट है ये एक वर्ब है और बैड क्या है, बैड एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव मैंने आपको बताया था खसूसियत होनी चाहिए, चाहे अच्छी अच्छी हो या फिर बुरी हो। खसूसियत क्या होती है किसी भी चीज़ में या किसी भी शख्स में जो ख़ास बात होती है वो होती है खसूसियत, और वो क्या होते हैं, वो एडजेक्टिव होते हैं। बैड मतलब कि ये फ़ौरन जो है वर्ब के बाद आ रहा है, तो ये क्या हो गया, ये प्रेडिकेट हो गया। थर्ड है you are honest. अब ये आर क्या है, ये वर्ब है, linking verb है, ऑनेस्ट एक एडजेक्टिव है, और यहाँ पर हम इसे एडजेक्टिव नहीं बोलेंगे, यहाँ पर हम इसे predicate adjective बोलेंगे क्योंकि ये वर्ब के बाद आ रहा है। The sun was shining brightly. Brightly क्या है, ब्राइटली देखें इसकी खसूसियत बयान हो रही है कि इसकी सन की शाइनिंग ब्राइटली, शाइनिंग क्या है यहाँ पर वर्ब है, चमक रहा है। वर्ब क्या होता है, एक्शन वर्ड होता है, बताता है भी इस वर्ड में काम का पता चल रहा है, कोई भी काम। चमकना जो है वो वर्ब हो गया और ब्राइटली जो है वो क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। तो ये क्योंकि वर्ब के फ़ौरन बाद आ रहा है तो ये predicate adjective हो गया ब्राइटली।
इसी तरह है the dogs were barking loudly, कुत्ते मतलब कि ज़ोर ज़ोरदार आवाज़ में भौंक रहे हैं। बार्किंग का मतलब होता है भौंकना, बार्क कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए काम हो रहा है, बार्किंग भौंक रहे हैं, ये काम है, वर्ब है। वर्ब के बाद है लाउडली, तो ये क्या है, ये predicate adjective है। इसी तरह यहाँ पर है the buildings are high. High क्या है, बिल्डिंग्स की खसूसियात बता रहा है, तो ये क्या है, ये एडजेक्टिव है क्योंकि linking verb के बाद यूज़ हो रहा है, आर के बाद यूज़ हो रहा है, तो ये predicate adjective है। इसी तरह है the glass is broken immediately. Immediately का मतलब होता है फ़ौरन। इमीडिएटली ग्लास के बारे में एक खसूसियत बयान हो रही है कि फ़ौरन से टूट गया। ब्रोकन क्या है यहाँ पर, ब्रोकन है वर्ब। वर्ब के बाद एडजेक्टिव का यूज़ होना क्या कहलाता है, predicate adjective कहलाता है। ओके गाइस, आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा predicate adjective के बारे में। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन है आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much guys, stay tuned.